दोस्तों, अगर आपका एज 18 वर्ष हो गया है तो सरकार की तरफ से voter card apply करने का यहाँ पर प्रोसेस चालू हो गया है। अब यहाँ पर जो कि voter card आप खुद से आप अपना अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर जो कि पंद्रह दिन के बाद यहाँ पर आपका voter card आपको यहाँ पर फिजिकली रूप से आपके एड्रेस पर सेंड भी कर दिया जाएगा और यहाँ पर आपका ऑनलाइन भी खुद से डाउनलोड भी कर पाएंगे। तो आज की इस video में हम लोग डिटेल्स में जानेंगे कि यहाँ पर voter card के लिए आप कैसे अप्लाई करेंगे अगर आपका एज 18 वर्ष से अधिक हो गया है तो। लेकिन इससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा। आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं। naya voter card apply करने के लिए सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल के प्ले स्टोर से वोटर हेल्पलाइन एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेना है, जो कि ये गवर्नमेंट का ऑफिशियल एप्लीकेशन है। तो इसको आपको इंस्टॉल करके ओपन करना है। ओपन करिएगा तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको स्क्रीन पर दिखाई देगा। I agree यहाँ पर जो कि एक्सेप्ट करना है और उसके बाद नेक्स्ट पर आपको क्लिक करना है। यहाँ से आपको जो कि लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है। इनकेस हिंदी इंग्लिश यहाँ से आप लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे। गेट स्टार्टेड पर आपको क्लिक करेंगे। naya voter card apply करने के लिए वोटर रजिस्ट्रेशन यहाँ पर आपको क्लिक करना है। इसके आगे new voter registration form six आपको क्लिक करना है। यहाँ पर new voter रजिस्ट्रेशन यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर आगे का प्रोसेस आपको कंप्लीट करना है। नीचे में लेट स्टार्टेड का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल नंबर एक फिलअप कर देना है जो voter id card में लिंक करवाना चाहते हैं। ये जो भी मोबाइल नंबर फिलअप करिए, ये मोबाइल नंबर आपका voter id card में लिंक हो जाएगा। और सेंड ओटीपी पर आपको क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी सेंड किया गया है, ओटीपी को यहाँ पर आपको फिलअप करना है और वेरीफाई पर आपको क्लिक करना है। अगर आपका पहले से voter card बना है तो यहाँ पर नो ऑलरेडी है voter card, नो पर क्लिक करना है। फर्स्ट टाइम आप voter card के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो येस पर क्लिक करना है, नेक्स्ट पर आपको क्लिक करना है। अगर आप इंडियन सिटीजन है तो येस पर क्लिक करना है। अगर आप इंडियन सिटीजन है और बाहर में रहते हैं यानी कि विदेश में रहते हैं तो येस पर क्लिक करना है। तो इनकेस अगर आप इंडियन सिटीजन होइएगा और इंडिया में ही रहिएगा तो येस पर क्लिक करना है, नेक्स्ट पर आपको क्लिक करना है। सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर आपको अपना date of birth fill up करना है। यहाँ पर आपको अपना एक डॉक्यूमेंट जो कि बर्थ सर्टिफिकेट के लिए आपको अपलोड करना पड़ेगा। डॉक्यूमेंट यहाँ से in case Aadhaar card, PAN card, driving licence जो कि पासपोर्ट, कोई भी डॉक्यूमेंट यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। हम यहाँ पर जो कि आधार कार्ड सेलेक्ट करेंगे, उसी डॉक्यूमेंट को यहाँ पर आपको अपलोड करना पड़ेगा। जैसे कि हम यहाँ पर आधार कार्ड सेलेक्ट किए हैं तो यहाँ पर आधार कार्ड डॉक्यूमेंट में आपको अपलोड करना पड़ेगा। इसके लिए यहाँ पर आप कैमरा पे भी क्लिक करके यहाँ से डायरेक्टली आप आधार कार्ड का फोटो खींच के अपलोड कर सकते हैं या फिर आप अपने गैलरी से आपको अपलोड कर देना है। उसके बाद नीचे इंस्टॉल करके आना है। यहाँ पर जो कि नेक्स्ट का ऑप्शन है, नेक्स्ट पर आपको क्लिक कर देना है। इसके आगे यहाँ पर जो कि आपको एक पिक्चर अपलोड करना पड़ेगा। आपको जो भी फोटो अपलोड करिएगा उसी फोटो को यहाँ पर आपके voter card में प्रिंट होके आएगा। यहाँ पर जो कि कैमरा से डायरेक्टली आप फोटो गिर के अपलोड कर सकते हैं या फिर गैलरी में से आपको फोटो अपलोड कर देना है। नीचे इंस्टॉल करके आना है। यहाँ से जो कि आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पर जो कि आपको अपना नेम फिलअप करना है।
जो भी नेम फिलअप करिएगा यहाँ पर आपका लोकल लैंग्वेज में नीचे यहाँ पर आपका फिलअप हो जाएगा। नीचे में यहाँ पर सरनेम है, सरनेम भी आप यहाँ पर फिलअप कर सकते हैं। नीचे यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर दिखाया जा रहा है, आपको एक ईमेल आईडी यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है। अगर आप में किसी प्रकार का डिसेबिलिटी है तो यहाँ पर आपको चूज करना है, अन्यथा इसे यहाँ पर जो कि नेक्स्ट पर आपको क्लिक कर देना है। इसके आगे यहाँ पर जो कि तो यहाँ पर आपको अपना फादर्स नेम फिलअप करना है, या फिर अगर आप शादीशुदा होंगे तो यहाँ पर आप अपना हस्बैंड या वाइफ का नेम यहाँ पर फिलअप कर सकते हैं। जो भी नेम फिलअप करिएगा वो भी नेम यहाँ पर नीचे आपका लोकल लैंग्वेज में आपको ऑटोमेटिक ही फिलअप हो जाएगा। नीचे इंस्टॉल करके आना है और उसके बाद का भी नेम यहाँ पर फिलअप करे हैं उनका यहाँ पर जो कि E P I C number fill up करना है, जो कि voter id card पर अवेलेबल रहता है। तो जिसका भी नेम यहाँ पर फिलअप कर रहे हैं उनका यहाँ पर जो कि आप ई सी पी I number को यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है। नीचे इंस्टॉल करके आना है, आपको रिलीजन टाइप पूछा जा रहा है कि किनका यहाँ पर ऊपर नेम फिलअप किए हैं, तो फादर मदर यहाँ से आप कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर फादर मदर नहीं है तो यहाँ पर आप अदर आप फिलअप कर सकते हैं और नेक्स्ट पर आपको क्लिक कर देना है। इसके आगे यहाँ पर आपका करंट एड्रेस पूछा जा रहा है, तो इन केस यहाँ पर आपको अपना करंट एड्रेस फिलअप कर देना है। नीचे में यहाँ पर लोकेलिटी पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर आपको अपना एरिया का नेम फिलअप कर देना है। जो भी डिटेल्स फिलअप करिएगा नीचे में यहाँ पर आपका ऑटोमेटिक हिंदी में चेंज होकर फिलअप हो जाएगा। नीचे यहाँ पर आपको विलेज पूछा जा रहा है, तो विलेज भी यहाँ पर आपको अपना फिलअप कर देना है। और इसके आगे यहाँ पर जो कि पोस्ट ऑफिस पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर पोस्ट ऑफिस का नेम यहाँ पर फिलअप करना है। उसके बाद पिन कोड नंबर पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर आपको अपना पिन कोड फिलअप करना है। उसके बाद यहाँ पर एरिया टाइप पूछा जा रहा है, तो अगर आप यहाँ पर जो कि सिटी से होंगे तो सिटी सेलेक्ट करेंगे, विलेज से होंगे तो विलेज और टाउन से होंगे तो टाउन यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद नीचे इंस्टॉल करके आना है। यहाँ पर जो कि देख पा रहे आपको जो कि स्टेट जो कि पहले से फिलअप है, डिस्ट्रिक्ट यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद यहाँ पर जो कि आपका असेंबली पूछा जा रहा है, यानी कि आपको विधानसभा, तो जो भी विधानसभा होगा आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर जो कि आपको एड्रेस प्रूफ में आपको एक डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ेगा। इनमें से यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि आप पासपोर्ट, पासबुक, राशन कार्ड, बिजली का बिल या पर कोई भी यहाँ से आप डॉक्यूमेंट जो देख पा रहे हैं इनका प्रूफ यानी कि पैन कार्ड या कोई भी यहाँ से आप डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर सकते हैं। हम यहाँ पर जो कि पासबुक अपलोड करेंगे, तो यहाँ पर पासबुक आपको जो भी डॉक्यूमेंट आप सेलेक्ट करिएगा आपको उसको अपलोड करना पड़ेगा। और सारा डिटेल्स फिलअप करने के बाद नेक्स्ट पर आपको क्लिक करना है। इसके आगे यहाँ पर आप अपने एड्रेस पर कितने सेल से रह रहे हैं यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। नीचे इंस्टॉल करके आना है। यहाँ पर आपको अपना नेम और प्लेस यानी कि आपको अपना सिटी का नेम यहाँ पर फिलअप करना है और डॉन पर आपको क्लिक कर देना है। और इसके आगे यहाँ पर आपका फॉर्म का फुल प्रीव्यू डिटेल्स दिखाया जा रहा है। आपको एक बार फॉर्म जो कि टोटल मिला लेना है, नीचे इंस्टॉल करके आना है और उसके बाद सही रहता है तो यहाँ पर कन्फर्म पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपका फॉर्म जो कि देख पा रहे हैं, थैंक यू, आपका एप्लीकेशन जो कि सक्सेसफुली सबमिट हो गया है। यहाँ पर आपको रेफरेंस आईडी दिया गया है, इसको आपको नोट कर लेना है। ओके पर आपको क्लिक करना है। अब दोबारा से यहाँ पर जो कि रेफरेंस आईडी को यहाँ पर चेक करने के लिए आपको एक्सप्लोरर पर क्लिक करना है।
और यहाँ पर जो कि एप्लीकेशन का स्टेटस देखने के लिए नीचे में यहाँ पर जो कि देख पा रहे स्टेटस एप्लीकेशन का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर जो भी रेफरेंस नंबर आपका मिला है उस रेफरेंस नंबर को यहाँ पर आपको फिलअप करना है और ट्रैक स्टेटस पर आपको फिलअप करना है। रेफरेंस आईडी फिलअप करने के बाद ट्रैक स्टेटस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ से आप स्टेटस भी देख सकते हैं कि आपका कब जो कि अप्रूवल होगा। सबसे पहले तो यहाँ पर आपका एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट हो गया है। ब्यूरो में यहाँ पर जो क्या अपॉइंटमेंट होगा और उसके बाद यहाँ पर फाइनली वेरिफिकेशन हो जाएगा। तो अगर आपका सारा डिटेल्स सही रहता है तो इसको जो कि आपको एक्सेप्ट कर लीजिएगा, या फिर किसी प्रकार का अगर डिटेल्स में प्रॉब्लम रहता है तो आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और नीचे में यहाँ पर आपको भेज दिया जाएगा किस कारण से आपका रिजेक्ट हुआ है, दोबारा से आपको सबमिट कर सकते हैं सही करके। तो इस प्रकार से यहाँ पर naya voter card के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। आपको यहाँ पर जो कि voter card एक्सेप्ट हो जाने के बाद बाई पोस्ट आपके एड्रेस पर सेंड कर दिया जाएगा। साथ यहाँ से जो कि आके आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, आपके ईमेल पर भी सेंड कर दिया जाएगा। तो इस प्रकार से naya voter card के लिए आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं वीडियो से आपको नॉलेज मिला होगा। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।